आइए जानते हैं आज के कुछ प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय खबरों को। पहले एक नजर आज की हेडलाइंस पर। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के अध्यक्ष की CJI को चिट्ठी, किसानों को लेकर कर दी मांग। हल्द्वानी हिंसा पर नगर आयुक्त से पूछे तीखे सवाल, जवाब में बोले नकेल कसते ही बिलबिला गए माफिया। अचानक UAE की सरकार ने अहलान मोदी कार्यक्रम के समय में क्यों की कटौती, 80,000 नहीं अब केवल 35,000 लोगों को मिलेगी एंट्री। सीएम योगी आज 16 घंटे के दौरे पर आएंगे काशी, प्रधानमंत्री के आगमन की तैयारियों का लेंगे जायजा। राज्यसभा चुनाव, सपा के तीनों प्रत्याशी आज दाखिल करेंगे पर्चा, बीजेपी उम्मीदवार कल करेंगे नामांकन। पाकिस्तान चुनाव में हुई धांधली पर इन दो नेताओं ने लगा दी मुहर, कर दिया बड़ा ऐलान। मंडी टेस्ट में भी डटी रही तेरी बातों में ऐसा उलझा जिया, चौथे दिन शाहिद कपूर की फिल्म ने की इतनी कमाई। हार्ट अटैक के बाद श्रेयस तलपड़े ने की काम पर वापसी, बताया कैसी है अब तबीयत। 500 टेस्ट विकेट के जादुई आंकड़े से एक कदम दूर अश्विन, बड़े बड़े दिग्गजों को छोड़ देंगे पीछे। और ईशान किशन सहित ये खिलाड़ी नहीं कर पाएंगे मनमानी, बीसीसीआई ने लिखा सख्त फैसला। पंजाब और हरियाणा से किसानों के दिल्ली कूच के मद्देनजर राजधानी में सुरक्षा व्यवस्था के कड़े इंतजाम किए गए हैं। माना जा रहा है कि किसानों के दिल्ली से सटी सीमाओं को घेरने की वजह से यहां आम जनजीवन प्रभावित हो सकता है। इस घटनाक्रम के बीच सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के अध्यक्ष आदिश अग्रवाल ने चीफ जस्टिस DY Chandrachud को किसानों के कूच को लेकर चिट्ठी लिखी है। उन्होंने इस पत्र में दिल्ली घुसने की कोशिश करने वाले किसानों पर कार्रवाई की मांग की है। चिट्ठी में मांग की गई है कि सुप्रीम कोर्ट दिल्ली में घुसकर समस्या खड़ी करने और लोगों के आम जनजीवन को प्रभावित करने वाले किसानों पर स्वतः संज्ञान लेकर कार्रवाई करे। SCBA अध्यक्ष ने मांग की है कि CJI अदालतों को ये भी निर्देश दे कि कोर्ट में वकीलों की गैर मौजूदगी में वह कोई भी बड़ा फैसला ना दे। हल्द्वानी के बनभूलपुरा में कथित अवैध धर्म स्थल को तोड़ने के विरोध में 8 फरवरी को हिंसा की चिंगारी भर गई। उपद्रवियों ने स्थानीय थाने को जला दिया, पब्लिक के वाहनों को आग के हवाले कर दिया गया। कई घंटे तक नगर निगम, जिला प्रशासन, पुलिस फोर्स और मीडिया कर्मियों पर पत्थरों की बारिश की गई, जिससे बड़ी संख्या में पुलिस फोर्स के जवान, नगर निगम के कर्मचारी और मीडिया कर्मी घायल हुए, जिनका अब भी इलाज चल रहा है। सरकारी संपत्ति को भी बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचाया गया। ये स्थिति क्यों उत्पन्न हुई, इसके लिए कौन जिम्मेदार है? अतिक्रमण के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान को लीड कर रहे नगर निगम के आयुक्त पंकज उपाध्याय का एक न्यूज चैनल ने इंटरव्यू लिया। इस दौरान उनसे तीखे सवाल किए गए, जिनका उन्होंने कुछ इस अंदाज में जवाब दिया।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अबू धाबी में मंगलवार को आयोजित जिस अवलान मोदी सामुदायिक कार्यक्रम को संबोधित करने वाले हैं, उसका समय संयुक्त अरब अमीरात में खराब मौसम के कारण कम कर दिया गया है। कार्यक्रम की तैयारियों से जुड़े एक अधिकारी ने सोमवार को ये जानकारी दी। अरब भाषा में अवलान मोदी का मतलब हेलो मोदी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंगलवार से यूएई की 2 दिवसीय यात्रा शुरू करेंगे, जहां वह अबू धाबी में निर्मित भव्य BAPS मंदिर का 14 फरवरी को उद्घाटन करेंगे। पूरे संयुक्त अरब अमीरात में रात भर भारी बारिश और गरज के साथ बिजली चमकने की घटना दर्ज की गई। बारिश से यातायात जाम के साथ जल भराव की स्थिति उत्पन्न हो गई, जिसके कारण अल्हान मोदी कार्यक्रम को छोटा करने का निर्णय लिया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के प्रस्तावित काशी दौरे के मद्देनजर तैयारियों का जायजा लेने और विकास कार्यों व कानून व्यवस्था की समीक्षा के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ मंगलवार की शाम शहर पहुंचेंगे। तकरीबन 16 घंटे के काशी प्रवास के दौरान दर्शन पूजन, बैठक और विकास कार्यों का स्थल निरीक्षण के करने के बाद बुधवार की सुबह मुख्यमंत्री लखनऊ रवाना हो जाएंगे। मुख्यमंत्री का राजकीय विमान मंगलवार की शाम लगभग 4 बजे BHU helipad पर उतरेगा। वहां से वह सड़क मार्ग से सिर गोवर्धनपुर स्थित संत रविदास की जन्मस्थली जाएंगे और विकास कार्यों का जायजा लेंगे। इसके बाद BHU जाएंगे और वहां से राजकीय विमान से पुलिस लाइन जाएंगे। सर्किट हाउस में वह प्रधानमंत्री के हाथों लोकार्पित और शिलान्यास की जाने वाली परियोजनाओं की समीक्षा करेंगे। समाजवादी पार्टी ने राज्यसभा चुनाव के लिए फिल्म अभिनेत्री जया बच्चन, पूर्व केंद्रीय मंत्री रामजी लाल सुमन और यूपी के पूर्व मुख्य सचिव आलोक रंजन का नाम तय कर दिया है। हालांकि सपा ने राज्यसभा प्रत्याशियों का नाम आधिकारिक रूप से जारी नहीं किया है। यह प्रत्याशी आज नामांकन करेंगे। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव और मुख्य महासचिव प्रोफेसर रामगोपाल यादव ने सोमवार को प्रदेश पार्टी मुख्यालय पर राज्यसभा प्रत्याशियों को लेकर मंथन किया। कुछ विधायक भी बुलाए गए जिन्होंने प्रस्तावक बनने के लिए सादे कागज पर हस्ताक्षर किए। एक विधायक ने नाम न छापने के अनुरोध पर बताया कि जिस कागज पर साइन कराए गए थे उस पर किसी प्रत्याशी का नाम नहीं लिखा था। सपा सूत्रों के मुताबिक जया बच्चन का नामांकन करना तय हो गया है। पाकिस्तान के चुनाव में धांधली हुई या नहीं, यह मुद्दा देश की अलग अलग अदालतों के सामने है। इमरान खान की पार्टी तहरीक इंसाफ द्वारा समर्थित नेता धांधली के आरोप लगा रहे हैं। नवाज और बिलावल भुट्टो की पार्टी भी चुनाव में धोखाधड़ी के दावे कर रही है और अदालतों का दरवाजा खटखटाया है। लाहौर हाईकोर्ट ने इस संबंध में दायर 18 याचिकाओं को खारिज कर दिया। इस बीच धांधली धोखाधड़ी के विरोध में दो राजनीतिक दलों ने अपनी जीती सीटें त्यागने का फैसला किया है। जमात इस्लामी पार्टी के वरिष्ठ नेता हाफिज नईमुर रहमान ने सिंध प्रांत में अपनी सीट त्याग दी, जो उन्होंने गुरुवार के चुनाव में जीती थी। उन्होंने साथ ही बताया कि संबंधित सीट पर PTI समर्थित उम्मीदवार ने जीत हासिल की थी। सिंध प्रांत के PS 129 निर्वाचन क्षेत्र से 26,296 वोटों से उनकी जीत का ऐलान किया गया।
शाहिद कपूर और कृति सैनन की फिल्म तेरी बातों में ऐसा उलझा जिया आजकल थिएटर्स में माहौल जमाए हुए हैं। एक लड़की की तरह दिखने वाले रोबोट के साथ एक लड़के की ये इम्पॉसिबल लव स्टोरी जनता को पसंद आ रही है। लाइव मूड की इस मजेदार रोमांटिक कॉमेडी फिल्म को क्रिटिक्स की भी ठीक ठाक रिव्यू मिले और जनता का वर्ल्ड ऑफ माउथ फिल्म के लिए पॉजिटिव रहा। कई सालों बाद शाहिद को एक लवर बॉय टाइप रोल में लेकर आई तेरी बातों में ऐसा उलझा जिया को जिस तरह पसंद किया जा रहा है, वो इसकी कमाई के लिए भी बहुत अच्छा साबित हो रहा है। शाहिद और कृति की फिल्म को पहले ही दिन से सॉलिड शुरुआत मिली थी, लेकिन शनिवार को इसकी कमाई में तगड़ा जंप आया, जो फिल्म के वीकेंड टोटल को काफी दमदार लेवल पर ले गया। बॉलीवुड और मराठी एक्टर श्रेयस तलपड़े को 2 महीने पहले हार्ट अटैक आया था। एक्टर के हार्ट अटैक की खबर सुनकर उनके फैंस परेशान हो गए थे, मगर अब श्रेयस की तबीयत एकदम ठीक है। उन्होंने खुद अपनी तबीयत की जानकारी दी थी। अब उन्होंने काम पर वापसी कर ली है। श्रेयस ने बताया कि अब वह कैसे हैं और उन सभी लोगों का शुक्रिया अदा किया है जो इस मुश्किल समय में उनके साथ थे। इंस्टेंट बॉलीवुड से खास बातचीत में श्रेयस तलपड़े ने कहा, मैं उस रात वहां मौजूद हर किसी को मदद के लिए शुक्रिया कहना चाहता हूं। उन्होंने डॉक्टर, टेक्नीशियन, हॉस्पिटल स्टाफ और उनके लिए दुआ करने वाले फैंस सभी को शुक्रिया कहा। भारत और इंग्लैंड के बीच तीसरा टेस्ट मैच 15 फरवरी से राजकोट के सौराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम में खेला जाएगा। 5 मैचों की टेस्ट सीरीज फिलहाल 1-1 से बराबर है। राजकोट में धीमे टर्न वाले पिच देखने को मिल सकती है। ऐसे में रविचंद्रन अश्विन का रोल अहम हो जाएगा। राजकोट में स्पिन के अनुकूल हालत में रविचंद्रन अश्विन इंग्लैंड के खिलाफ गदर मचाने के लिए तैयार हैं। रविचंद्रन अश्विन टेस्ट क्रिकेट में ऐतिहासिक मुकाम हासिल करने के बहुत करीब हैं। भारत के लिए अभी तक ये कमाल सिर्फ अनिल कुंबले ही कर पाए हैं। रविचंद्रन अश्विन ने टेस्ट क्रिकेट में भारत के लिए अभी तक 97 टेस्ट मैचों में 499 विकेट हासिल किए हैं। रविचंद्रन अश्विन एक विकेट और लेते ही टेस्ट विकेट में इतिहास रच देंगे। रविचंद्रन अश्विन टेस्ट क्रिकेट में एक विकेट और लेते ही 500 विकेट का जादुई आंकड़ा छू लेंगे। रविचंद्रन अश्विन टेस्ट क्रिकेट में 500 विकेट लेने वाले भारत के केवल दूसरे गेंदबाज बन जाएंगे। रणजी ट्रॉफी का शुरुआती दौर खत्म होने की कगार पर है और बीसीसीआई ने अब जाकर उन खिलाड़ियों के लिए इसमें खेलना अनिवार्य किया है जो आईपीएल शुरू होने तक अपना समय बर्बाद कर रहे हैं। रणजी ट्रॉफी में ग्रुप चरण का अंतिम मैच 16 फरवरी से खेला जाएगा। 23 फरवरी से नॉक आउट मुकाबले खेले जाएंगे। बीसीसीआई का ये निर्णय ईशान किशन, कृणाल पांड्या और दीपक चाहर के लिए है, जो अपने अपने राज्यों की टीमों से नहीं खेल रहे हैं। बीसीसीआई का ये निर्णय ऐसे खिलाड़ियों के बीच अनुशासन पैदा करने के लिए है। ईशान किशन इस समय बदोरा में ट्रेनिंग कर रहे हैं, वहीं कृणाल और दीपक भी रणजी ट्रॉफी में नहीं खेल रहे हैं। अब इन सभी को रणजी ट्रॉफी खेलना होगा।